शाजापुर जिले में आज 15 नए पॉजिटिव मरीज मिले। आज तिन्गजपुर से 14 नए पॉजिटिव मरीज मिले हैं। अब जिले में कुल 123 पॉजिटिव मरीज हो गए हैं। कुल पॉजिटिव मरीजों में से उनसाठ मरीजों की रिपोर्ट निगेटिव आने पर उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया है। चार मरीज की मृत्यु हुई है और 60 एक्टिव केस हैं। एक्टिव केस में जिला चिकित्सालय शाजापुर में 42 मरीज, शुजालपुर सिविल हॉस्पिटल में 12 मरीज तथा 6 मरीज अन्य जिलों में भर्ती हैं। आज 12 जुलाई को 15 नए पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जिनमें बेरछा गांव में 6, चाकरोद में 03, कुमारिया खास में 01, झोंकर में 01, भ्याना में 01, बड़ोदिया में 01, शुजालपुर मंडी में 01, विजयनगर शाजापुर में 1 मरीज मिला है। कोविड-19 नोडल अधिकारी जूही गर्ग ने बताया कि जिले में अब तक 6378 सैंपल लिए गए थे, जिनमें से 5540 सैंपल्स की रिपोर्ट प्राप्त हुई है। पाँच सौ बानवे सैंपल्स की रिपोर्ट पेंडिंग है। शाजापुर में प्रतिदिन कोरोना की रफ्तार तेजी से आ रही है। शाजापुर से मुकेश अहिरवार की रिपोर्ट।